तमिलनाडू के डीमके के मंत्री उद्यनिधी मारण उद्यनिधी जो स्टालिन जी के बेटे हैं उनका जो एक बयान आया है उससे यह महबत के दुकानदार का असली किरदार अब पूरी तरह उजागर हो गया है क्योंकि हम यह कह रहे हैं कि यह कोई आईसोलेशन में दिया गया बयान नहीं है दिस इस नॉट अने स्टेटमेंट गिवन आईसोलेशन बट इस हैविंग अ कम्प्लीट कांसिक्वेंशल सीक्वेंस आप पिछले कुछ समय से देखिए बिहार के शिक्षा मंत्री पहले हिंदू धर्म ग्रंथों के बारे में बयान देते हैं ये भी INDIA अबलीक घमंडिया के घटक दल है फिर उत्तर प्रदेश में स्वामी प्रसाद मौरे अभी चंद दिन पहले हिंदू धर्म धोखा है बोल चुके हैं याद करिए इससे पहले करनाटक में वर्तमान में PWD मिनिस्टर सतीष जारकी वली जो कॉंग्रेस पार्टी के हैं मुख्य घटक घमंडिया घटवंदन का ये बोल चुके हिंदू शब्द बड़ा गंदा है जब ये कारिकारी अध्यक्ष हुआ करते थे करनाटक प्रदेश कॉंग्रेस के गोपाल इटालिया जो इस समय आम आदनी पार्टी के महासचिव हैं जो गुजरात आम आदनी पार्टी के अध्यक्ष हुआ करते थे वो बोल चुके हैं कि मंदिर नहीं जाना चाहिए देवी देवताओं की पूजा नहीं करनी चाहिए और अब उससे पूर्व के भी दौर की बात याद करें तो जब ये सक्ता में थे जैसे आज आधरणिये ग्रह मंत्री जिने बात याद दिलाई है कि क्या कहते थे मुस्लिम शुड़ है फॉस्स राइट ओवर दे नैशनल इसोर्स अफ इंडिया इन्होंने अपने मंद से तथा कतित हिंदू आतंकवाद की पूरी थ्योरी कर ली थी याद करिए जन्वरी 2013 यूपीय सरकार के ग्रह मंत्री सुशिल कुमार शिंदे जैपुर में ये बयान देते हैं कि हिंदू टेरर कैंप्स चल रहें और जब सदन में उनसे पूछा जाता है आप होम मिनिस्टर हैं आपने बयान दिया है तो सबूत दीजिए तो अपना स्टेट्मेंट विड्रॉ कर लेते हैं कि मैंने ऐसे ही कहा था इसलिए ये जो घटनाएं हैं ये केवल ऐसे ही नहीं हो रही है इससे पूर भी तमिलाडु में कोलत तूर गाओं पेरंबूर जिला वहाँ पर कुछ साल पहले ये कह दिया गया कि मुस्लिम समाज की आबादी सत्तर प्रत्यत हो गई है तो मंदिरों में पूजा नहीं होनी चाहिए क्योंकि उनकी धार्मिक भावनाएं हर्ट होती है और यही इसी गठबंदन के घटक दल डीम के की सरकार ने उसे एक्सेप्ट कर लिया वो तो मद्रास हाई कोर्ट ने इंटर्वीन किया कि किसी भी समुदाय का बहुमत हो गया है इसकी आधार पे दूसरे समुदाय की पूजा नहीं रोकी जा सकती केरल से कश्मीर तक सेक्लि अलेख दो के एक दो कि दो है जिझे लुट नहीं में ऐसे एक्सेप्श कर लोगभी तो कर लोगभी तो